आप सभी लोग का स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल फ्यूचर ओनलाइन क्लासिस में और जैसे कि आप सभी लोग को मालूम है कि आज से आपके कॉंसलिंग स्टार्ट हो रहे हैं 21 से लेकर आपके 28 तक हैं तो जो कॉंसलिंग की परकिरिया है वो बहुत जल्द आप सारे कुछ तो मैं आपको बता ही चुका हूँ कॉलेज की बात की जाए और सीट कितना है इसके उपर मैंने कल बात कर लिया था लेकिन कॉलेज चुनने की परकिरिया है सबसे बहुत आपके कॉंसलिंग का पार्ट होता है क्योंकि मैं आपको बता दू जब भी कॉंसलिंग हो अच्छे college को जो है सबसे पहले चुनना है उसके बाद जो नीचे college है उन्हें आप चुन सकते हैं एक और यहाँ प्रशना रहा है कि कितने college को हम चुन सकते हैं तो देखे अभी तक जो है यह जारी नहीं हुआ है कि कितने college को आप चुन सकते हैं ऐसे मैं आपको बता दू कि pharmacy पॉर्ट टेकनीक या जो ITI होते हैं उसमें आपको जो मनें वो College चुन सकते हैं जैसे कि पॉर्ट टेकनीक होता है इसमें क्या होता है कि जितने भी ओल अभर विहार में जो पॉर्ट टेकनीक के College है सरकारी हो या private हो सभी का option रहता है आप जो है जिन्हें चुनना चाहेंगे उन्हें चुन सकते हैं तो मैं भी मेरे ख्याल से लग रहा है कि इसमें भी वही परकिर्यार रहेगी आपको गवर्मेंट चुनना है तो गवर्मेंट चुन सकते हैं जो होता है ना बहतरीन चुना जाता है मान ली कि हमें मालूम है कि मेरा rank 1,00,00 है और हमें college सरकारी नहीं मिलेगा तो क्यों नहीं हम सरकारी college चुनेंगे मेबी अगर chance बने और मिल जा तो बहतर है हमारे भविश्य के लिए तो देखे जिनका भी rank के बहतर हो, जिनका rank बहतर नहीं हो और अगर वो क्या, कॉंसलिंग करते हैं मतलब कॉंसलिंग में तो आपके पैसे लग रहे हैं SC, ST वाले के लिए 350 रुपए PD वाले स्टुएंट के लिए और जो जेनरल है, जो EVC है या BC है या ERAWS है, उनका 500 रुपए लग रहे है तो जब आप पैसे दे रहे हैं तो आप कॉंसलिंग करने के समय कॉलेज चुनने में क्यों हटेंगे पीछे आपको मैं बता दू कि आपको कॉलेज चुनने है, तो सबसे पहले आप बहतर कॉलेज को चुनेंगे उसके बाद अगर लग भी रहा है कि नहीं होने वाला है बहतर कॉलेज में, तब जो है आप आकर नीचे वाले कॉलेज को चुनेंगे मेरी बात आपको समझ में आ रही है और कॉलेज चुनने की जो परकिरिया है वो बहतर होना चाहिए और अब हम बात कर लें कुछ बच्चे बोलते हैं कि क्या सड केवल हम 5 college चुन लेंगे तो मेरा हो जाएगा ऐसी गलती नहीं करना है आपको अगर आपको college चुनने के जो परकिरिया में अगर 10-20 दे रहा है option तो 20 college चुनना है समझ गया कोई भी खाली नहीं चुनना है जो बच्चे बोल रहा है कि केवल हम 5 college चुन लेते हैं मेरा इसी में हो जाएगा तो क्या ये सही है नहीं है तो मेरी बातों को समझेगा कि अगर आपको option में 20 college चुनने का option दे या 30 college चुनने का option दे तो आप कोई भी खाली जगा नहीं चुरेंगे सभी college को चुनेंगे ये याद रखेगा और जो भी अक्सर बच्चे इसी में गलती कर देते हैं क्या करते हैं उन्हें लगता है कि मेरा rank ठीक है और मैं 5-6 college में भर देता हूँ लेकिन आपसे भी आगे तो बहुत सारे बच्चे हैं न वो भी तो उस college को चुने होंगे और उनका rank बहतर होगा तो इसलिए ऐसी गलती नहीं करना है आपको college चुनते समय जो है सारे चीजों को बड़ी बाड़ी की से समझना है और सबसे पहले मैं आपको बता दू कि आपको जैसे counseling स्टार्ट होगी न हवराना नहीं है क्योंकि आपको 7 दिन दिया गया है 8 दिन努्रॉक्स आपको दिये गया है counseling के लिए अगर आज counseling नहीं होता है तो कल करेंगे यह नहीं है कि अगर आज counseling कर देंगे तो आपको government college मिल जाएगा और आपको अच्छे college मिल जाएगा ऐसा नहीं है counseling बेहतर होगा तो ही आपको college बेहतर मिलेंगे अक्सर बच्चे क्या करते हैं उनका rank बेहतर होता है लेकिन college चुनने में वह कहीं गलती कर देते हैं तो उनका क्या होता है कि दुसरा college आवांटीत हो जाता है अच्छे college उनसे निकल जाते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको जो है government अगर लग रहा है कि आपका rank ठीक है मैंने आपको rank के उपर बता दिया है कितने वाले rank जो है secure है कि उनको जो है आपको government college मिल जाएगा तो उतने वाले rank तो बेहतर तरीके सफाई कीजिएगा अगर गलती करते हैं तो फिर वो आपकी गलती है सारे कुछ यहां से बता दिया गया है कैसे करना है वो भी बताए जाएंगे जैसे site खुलते हैं उसके उपर हम बात करेंगे लेकिन आपको जो college चुनने की जो परकिरिया है सबसे बहतर आपको सबसे पहले तो आप अगर लगता है कि हम इस जीले से हैं अगर हम सारन जीले से हैं या छपड़ा जीले से हैं या बैसाली जीले से हैं तो हम बैसाली जीले से हैं तो भाई हम बैसाली के दो college है तो उस college में हम पहले नाम देंगे क्योंकि सभी लोग चाहते हैं कि मेरा college नजदीक हो ताकि मुझे जाने में सुहलियत हो क्योंकि आपको मैं बता दू कि DLR करते हैं सरकारी से तो आपको attendance लगेगा और attendance मांगेंगे अगर दूर college मिलता है तो फिर आपको वहाँ hostel में राना पड़ेगा नहीं तो room लेकर आना पड़ेगा तो यह बाते आभी समझ लिया तो सबसे पहले तो सभी बच्चे क्या करते हैं कि नजदीक वाले college को चुनते हैं और यह लाजमी है अगर मेरा भी result आता तो मैं भी सबसे पहले अपने घर वाले के पास ही जो चुनता क्यों भाई दूर चुनू यह सभी बच्चे जानते हैं तो सबसे पहले तो आपको नजदीक वाले college को चुनना है उसके बाद आप distance को देखेंगे कि कौन आपके नजदीक में जीला है कौन आपके नजदीक में जीला है उस जीला को मैं आपको बता दू मैंने college list का PDF दे दिया है और आपको इसके उपर वीडियो भी मैंने बनाया है नहीं है तो आप download भी कर सकते है online उस PDF को download कर ले और अभी यह भी खाली समय बैठा है न तो उस समय में क्या करे कि अपने ask pass के कम से कम 20 college का नाम चैन कर ले क्योंकि आपको counseling करते समय नहीं दिक्कत हो और मैं आपको बता दू कि PDF में आपको counseling करते समय वहां पर आपका college का तो नाम आएगा लेकिन जो PDF पहले से रिलीज हुई है जो बिहार सरकार ने रिलीज किया है उसमें जो है college का नाम सरकारी है कि अर्द सरकारी है वो सारी जनकारी दी गई है साथ इसाथ कितने सीट है वो भी जनकारी दी गई है और उसमें उसका कोड क्या है कॉलेज कोड क्या है उसके उपर भी बात कही गई है तो यह सारी जनकारी जो है आप एक बार देख ले और सबसे पहले मैं आप सरी लोग को यही कहूंगा कि आप लोग 20 किस कॉलेज का नाम लिखे ले भाई क्योंकि यह दिक्कत होती है बहुत सारे बच्चों को क्योंकि जब कॉंसलिंग के स्टार्ट होगा तो भाई पुछेंगे आप के जो भाई अगर भरते हैं तो ठीक है नहीं तो अब अगर जाते हैं साइबर कैप में तो वहाँ पुछेंगे कि कौन से college डाल दू तो वहाँ पर आपको दिक्कत होगी फिर बार बार कमेंट करेंगे, कॉल करेंगे, मैसेज करेंगे टेलीग्राम, इंस्ट्राग्राम, फेस्बुक, सब जगा बर देंगे कि सर बताईए, सर बताईए तो मैं अकेला हूँ, आप सभी लोग भी बुरा मान जाते हैं मैं मानता हूँ, कि आप सभी लोग बुरा मानने की लाजमी है आप सही है, लेकिन मेरी भी थोरी प्रूलम आप समझ सकते हैं मैं अकेला बंदा, आप सभी लोग कितना जवाब दू लेकिन मैं अपने तरब से 100% देता हूँ और हमेशा देता रहूँगा कुछ बच्चे का कमेंट नहीं पर पाता हूँ जब आप उनसे माफिय मांगता हूँ दूरा नहीं मानिये का भाई आप है तो हम है ये मालूम है न मुझे आप है तो हम है आप जब तक रहेंगे जब तक हम रहेंगे तो सारी चीज़ी यह बताई जाएगी इसलिए मैं पहले ही आपको अगा कर दे रहा हूँ कि जब भी कॉंसलिंग स्टार्ट हो उससे पहले ही क्या करे कि college का PDF मैं क्या करता हूँ कि आपको भेज देता हूँ Telegram पर अभी हम जस्ट इस वीडियो के बाद जो है College का जो PDF है वो Telegram पर भेज देते हैं जिसमें आपको सारे College का लिस्ट है उसमें आपके सरकारी भी है और सरकारी भी है उसमें उनका नाम College का कितना सीट है और उसका Code भी लिखा हुआ है ताकि आपको भरने समय कोई दिक्कत ना हो और सबसे बड़ी बारी की चीज यही है सबसे पहले तो आप यही काम करें और अब बात कर लें कि Consuling की परकिरिया कैसे होगी तो देखे Consuling की परकिरिया में क्या होगा कि सबसे पहले आपका Login ID और Password लएगा और Login ID के लिए मैंने आपको बता दिया है कि आपका Roll Number लएगा तो कि यह Board के साइट पर लिखा हुआ है पूरी तरह से आप जाकर देख सकते हैं और नीचे आपका Password लएगा यह करने के बाद जो है आपका साइट उपेन होगा जहाँ पर आपके एक तरफ साइड में यहाँ पर दिखेगा आपका Name यहाँ पर Roll Number आपको दिखेगा Date of Birth दिखेगा और Maybe आपके Rank और आपके Marks सो करेंगी उसके बाद आपको नीचे जो है जिनका Rank अच्छा भी नहीं है वो भी सबसे पहले आप क्या करेंगे Government College चुनेंगी मेरी बस मज रहे है अगर आपको उसमें 20-30 चुनने का Option रहे तो अगर Limit होता है कि 20 College चुनना है तो भाई आप Private चुनेंगे अगर जिनका Rank बहतर नहीं हो तो क्योंकि मालने कि जब उन्हें मालूम है कि मेरा Rank बहतर नहीं है मेरा Exam अच्छा नहीं किया है मेरा College गवर्मेंट नहीं मिल सकता है तो हम क्यों गवर्मेंट चुननें ने भी आपको प्राइबेट में भी चांस कतम हो जाएंगे अगर राता है कि सभी College चुन सकते हैं तो सबसे पहले आप सभी लोग गवर्मेंट College चुनेंगे और कैसे चुनेंगे अपने Area बाइस चुनेंगे अपने नजदी की वाइस चुनेंगे और बहतर College की Performance बाइस चुनेंगे कि बिहार में कौन सा भेधर college है क्योंकि आप जा रहा है परने तो वहाँ पर थोड़ा knowledge भी तो जाए न यह नहीं किसे इतना आम निखा लिए सोग है वैसा नहीं तो यह बात है अगर रहा की केवल 20 college चुनना है तो अपने अनुसार से लगता है रैंक के अनुसार से आप चुन सकते हैं कुछ government कुछ private की हो जाए और ऐसे रहता है कि सभी college चुनना है तब तो आप सबसे पहले जितना government college है न पचास साथ सभी का चुननेंगे उसके बाद पच्पने प्रोक्स आपकी government college है और सभी चुननेंगे उसके बाद प्राइबिट कॉलेज चुनना सुरू करेंगे अगर ऐसा नहीं होता है तो आप मिला जुला कर दोनों mix करके अगर आता है तो मालने की पाँच 20 college है चुनना तो मालने की 5 college government चुनने और 15 college जो है प्राइबिट चुनने उन बच्चों के लिए मैं बोलना हूँ जिनका rank अच्छा नहीं है और जिनका rank अच्छा है तो 200 college government चुनेंगे तो यह मुझे लगता है कि आपको मेरी बात समाझ में आ गई होगी और मैं बहत important आपको बता रहा हूँ और जैसे परकिरिया स्टार्ट होगी आप सभी लोगों को बताया जाएगा तो आप सभी लोगों से अनुरोध है कि इर्पया आप सभी लोग घबराएंगे नहीं हबराएंगे नहीं किसी तरह की कोई भी गलती आप नहीं करेंगे आज आपका कॉंसलिंग नहीं होगा कल होगा परसो होगा तरसो होगा लेकिन गलती नहीं करना है क्योंकि आपकी एक गलती आपको कॉलेज अच्छा नहीं मिलेगा समझे मेरी बात को तो आसा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और जब आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो फ्लीज आप लाइक भी कर देंगे क्योंकि आप सभी लोग के लिए मैं बनाता हूँ वीडियो और आप सभी लोग का लाइक ही मुझे मोटिवेशन करता है तो आप सभी लोग लाइक करेंगे, सेर करेंगे, सस्क्राइब करेंगे थाइंगी सो मच, जैहिंजा भारत तो मिलते हैं नेक स्टूडियो में तब तक के लिए धन्यवाद, थाइंगी सो मच